मेरे परिवार जनों, आज पूरी धुनिया भारत में हो रहे विकास की चर्चा कर रही है 2014 में, जब हम सरकार में आए, हमारा सेवाकाल शुरू हुआ आपके आशिर्वात से 2014 में हमारा सेवाकाल प्रारंब हुआ तब हमारा देश, दुनिया की अर्थ वबस्ता में, दस्वे नंबर की आर्थित ताकत था हमारी अर्थ वबस्ता, जब दस्वे नंबर से उपर होने लगी तब उतनी चर्चा नहीं हुई, हम नौ से आठ पर पहुँचे हम आठ से साथ पर पहुँचे हम साथ नंबर से छे नंबर पर पहुँचे कहीं कोई चर्चा नहीं हुई, लेकिन जैसे ही हम छे नंबर से पांच नंबर की अर्थ वबस्ता बड़े हर कोई इसी बारे में बाते करने लगा, अख़बारों में लेक छपने लगे, टीवी पे डिबेट होने लगी क्योंकि पांच वे नंबर की अर्थ वबस्ता बनने के साथ ही हमने उस देश को पीछे छोड़ दिया, जिसने हम पर दो सो साल तक राज किया था सेवा भाव से समर्पन भाव से काम करते हैं, तो दसवे से पांच नंबर पर पूरी ताकत के साथ पहुँच भी जाते हैं और ये मोदी ने आपको गारंटी दी है, मोदी की गारंटी है, लिख लिजिए जब मैं तीसरी बार मेरा सेवा काल सुरू होगा, मैं इस देश की अर्थ बबस्ता को दुनिया की टॉप तीन में लाकर के रहूंगा भाई हमारी गारंटी खजाने लुटाने की नहीं होती है, हमारी गारंटी देश को आन, बान, सान के साथ आगे ले जाने की होती है हमारी गारंटी वोट बटोरने की नहीं होती है, हमारी गारंटी बेरे देश वास्यों का सामर्थ बढ़ाने की होती है साथियों, जब किसी देश का आर्थिक सामर्थ बढ़ता है, तो उसके नागरीकों का सामर्थ बढ़ता है उसके नागरीकों की कमाई बढ़ती है, जब देश की आर्थिक ताकत बढ़ती है, तो गरीबों पर खर्च करने के लिए देश के पास पैसे भी जादा आते है इसलिए आज का ये समय कॉंग्रेस से सबसे ज़्यादा सावधान रहने का है कॉंग्रेस वो पार्टी है जो गरीबों के हक का पैसा छीन लेती है कॉंग्रेस वो पार्टी है जो हजारो करोड रुपिये के गोटा ले करती है कॉंग्रेस वो पार्टी है जो एक समाज को दूसरे से लड़ा कर कुर्सी कबजा करने का खेल खेलती है कॉंग्रेस के लिए देश का विकाद जरूरी नहीं, राज्य का विकाद जरूरी नहीं, कॉंग्रेस के लिए सिर्फ अपना स्वार्त ही जरूरी है और कॉंग्रेस का हाल देखिए, 2014 जब देश में उनको 10 साल लोगों ने मोका दिया था, आपको पता ही होगा अगे देश के प्रधानमत्री क्या कर रहे है, क्या बोल रहे है, क्योंकि उनको कोई काम करना ही नहीं था, रिमोट से चल रहा था, सब रिमोट से वे, लेकिन एक कॉंग्रेस की रिमोट की आदत नहीं जा रही है, उस समय प्रधानमंत्री रिमोट से चलते थे, इन दिनों कॉंग्रेस के अध्यक्षे रिमोट से चल रहे है, कॉंग्रेस के अध्यक्षे सेनियर मोस्ट लोगों में देख है, मेरे अच्छे मित्र भी है, लेकिन आज उनका हाल ऐसा कर दिया है, कि वो कुछ कर नहीं पाते हैं, नाम मात्र के रख दिये हैं उनको, लेकिन मैं कभी कभी देखता हूं कि हमारे कॉंग्रेस अध्यक्षे खुद के मुड में आ जाते हैं, कभी ये रिमोट का, अगर चार्जिंग खतम हो गया हो, या कनेक्टिविटी तूट गई हो, तो उनके मुझ से कुछ अच्छी बाते निकल जाती हैं, मैंने कहीं पड़ा, कल उन्होंने पंडवों को याद किया था, जब रिमोट चलता है, तब वो सनातन को गाली देते हैं, लेकिन रिमोट बंद हो गया, तो उन्होंने कल पंडवों को याद किया, मतलब सनातन को याद किया, और उन्होंने कहा, भाजपा में परत पंडव है देखिए जब सज बोलते हैं तो केसी बात निकलती है जी हमें गर्व है हम पाँच पांडवों के राह पर चल रहे हैं इससे बड़ा गर्व क्या हो सकता है कि साथियों आप कलपना कर सकते हैं कि गरीबो का पैसाह लूटने के लिएि कंग्रेस ने खाश मशिन बनाई आपको मालू मैं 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 बताओं बताओं एक बार कॉंगरेस प्रधान मंत्री ने उसका उल्ले किया था वो मशीन ऐसी थी जिसमें सरकार अगर सो रुपिय भेजती थी तो उसमें से 85 रुपिय सीधे कॉंग्रेस नेताओं की तीजुरियों में पहुंच जाते थे सिर्फ 15 रुपिया लोगों के पास जाते थे यह उनके प्रधानमत्री ने कहा था 2014 में जब हमारी सरकार बनी तो मैंने कहा था कि ऐसे तो कभी मैं चलने नहीं दूँगा तो मैंने सबसे पहले कॉंग्रेस की इस ब्रश्ट मशीन के सारे टायर पंचर कर दिये हमने आधार मोबाइल और बैंक खातों की ऐसी त्री शक्ति बनाई कि कॉंग्रेस की ब्रश्ट मशीन टीकी नहीं पाई और फिर देश्वासियों को आज की तारिक भी आद है जब ब्रश्टा चार्यों पर बहुत बड़ी कारवाई हुई थी जो लोग नोटे के गद्दों पर सोते थे उनकी निंद उड़ गई थी और देश का गरीब ब्रस्टा चारियों पर कारवाई होते देख मोदी का जैजै कार कर रहा था इसलिए आज ही तारीक आते ही कॉंग्रेस ऐसे बिल बिलाती है ऐसे बिल बिलाती है जैसे सबसे ज़्यादा काली कमाई उसी को बैंकों में जगमा करानी पड़ी हो मुझे ब्रस्टा चार पर कड़ी कारवाई करने के लिए दिन में सो सो बार गालिया देती है हजारो करोर रुप्य के गोटानी में जो लोग जबानत पर है उन्हें मोदी से तकलीब होनी बहुत स्वाभाविक है यह हमें जो गालिया देते हैं उनके जड़ा नाम निकाल के देख लेना यह सारे लोग किसी ने किसकी एस में फसे हुए हैं ब्रस्टा चार के आरोप लगे हुए हैं और जमानत पर जिन्द की गुजार रहे हैं लेकिन यह लोग चाहे जो मुझे कितनी ही गालिया दे ब्रस्टा चारियों पर कारवाई नहीं रुकेगी मुझे जराब बताईए दमों के मेरे भायों भनो इतनी तादाद में आप आये हैं जादा लोग धूप में तप रहे हैं लेकिन मुझे प्यार से सच्चा बता दीजिए क्या मुझे ब्रस्टा चारियों के खिलाप कारवाई करनी चाहिए ब्रस्ताचारियों को जेल बेजना चाहिए ब्रस्ताचारियों ने जो लूटा है वो देश को वापिस मिलना चाहिए जो लूटा है वो लोटाना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा यहां प्या आशिरवाद है ना मुझे यही आशिरवाद मेरी ताकत है मैं ब्रस्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए ही आपने मुझे इस सेवा के लिए जन्म दिया है साथ क्यों आज मजाल है कि केंद्र सरकार गरीबों के लिए पैसा भेजे और कोई पंजा बिच में से उसको लूट जाए वो जमाना चला गया इसी साल मद्द प्रदेश के लोगों को केंद्र सरकार ने हजारों करोड पे सीधे उनके बैंक खातों में बेजे हैं इस पर दे एक भी पैसा कोई पंजा लूट नहीं पाया है जानते हैं क्यों क्योंकि वो यहां सरकार में नहीं है अगर गलती से भी कॉंग्रेश मद्द प्रदेश सरकार में आ गई तो हर काम में 85% कमिश्रन ताय है यह उनके एक प्रदान मंत्री 85% ताय करके गए फिर नहीं यहां विकास होगा और नहीं कोई काम होगा कॉंग्रेश फिर से मद्द प्रदेश को बीमारू राज्य बना देगी इसलिए मद्द प्रदेश के लोगों को विशेशकराज की युवापीडी को कॉंग्रेश से बहुत सावधान रह रहा है प्रदेश बेश बना रहा है